Side chain वाले रेडीमेड ब्लाउज़ में आपने ये लूज़ फिटिंग का प्रॉब्लम फेस किया ही होगा, तो इसी का मैं आपके साथ बहुत ही बढ़िया सोल्यूशन शेयर करने वाली हूँ। इसका जो रेडीमेड जो ब्लाउज़ होते हैं वो बस्ट साइज़ में तो आ जाते हैं, बट वेस्ट की साइज़ में ये प्रॉपर फिटिंग में नहीं आते हैं। तो इसी का सोल्यूशन के लिए मैं पहले यहाँ पर ड्राफ्टिंग करने वाली हूँ। पेपर पर ड्राफ्टिंग इसीलिए कर रही हूँ ताकि वो समझने समझने के लिए ईजी हो जाए और मार्किंग भी इससे इस पर ईजीली हो जाती है। तो यहाँ पे समझिए जैसे ये ब्लाउज़ का बैक साइड है, तो बैक साइड को मिडल फोल्ड कर लेना है हमें और उसके बाद में जो सेंटर पॉइंट है वहाँ से हमें थ्री इंचेस पे एक मार्किंग कर लेनी है। यहाँ पे थ्री इंचेस पे मार्किंग हो जाए, उसके बाद में वहाँ पे हमें वन इंचेस पे मार्क कर लेना है और यहाँ पे एक वन इंच का डार्ट हमें बना लेना है। दूसरे साइड में भी सेम थ्री इंचेस थ्री इंचेस पे मार्क कर लेना है। उसके बाद में हमें एक इंच का एक डार्ट ले लेना है और यहाँ पे जो लेंथ है मैं फोर इंचेस ले रही हूँ। आप अपने फिटिंग के अकॉर्डिंग आप इसे फोर इंचेस या फिर थ्री इंचेस भी रख सकते हैं। तो ये हमारा डार्ट बन गया है और दूसरी साइड में भी सेम हमें ये डार्ट बना लेना है। यहाँ पे पेपर पे मैंने ड्राफ्टिंग की हुई है तो ये जो दोनों डार्ट है थोड़ा ऊपर नीचे हो गया है, बट आप क्लोथ पे करते टाइम पे थोड़ा ध्यान से मेज़र करके इसे आप डार्ट बना लेंगे। अगर आपके ब्लाउज़ की फिटिंग बहुत ही ज़्यादा लूज़ है तो आप जो ये वन इंच का डार्ट होता है तो इसे आप बढ़ा के वन एंड हाफ इंचेस भी कर सकते हैं या फिर टू इंचेस तक कर सकते हैं। बहुत बारी साइड चैन होती है तो बहुत ही ज़्यादा लूज़ होता है ब्लाउज़ और साइड से हम लोग सिलाई भी नहीं कर सकते हैं, तो हम यहाँ पे डार्ट का जो साइज़ है उसे हम बढ़ा सकते हैं ताकि जो हमारे ब्लाउज़ की फिटिंग है वो अच्छी तरीके से आ जाए। और इसे इस डार्ट को स्टिच करने के बाद में आपकी फिटिंग बहुत अच्छे से बैठ जाएगी। और ये रेडीमेड ब्लाउज़ को प्रॉपर फिटिंग में लाने का बेस्ट सॉल्यूशन है। I hope कि आज का वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा हो। अगर ये थोड़ा भी आपको ये यूज़फुल लगा हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। And thanks for watching my video.